नमस्कार दोस्तों, मैं ओम प्रकाश प्रजापति। आज हम उत्तर प्रदेश के कानपुर आपको लेकर चलते हैं। कानपुर में खाद्य सुरक्षा एवं औषधि प्रशासन विभाग ने बीते सोमवार को बाबा बिरयानी के 3 रेस्टोरेंट समेत 6 खाद्य प्रतिष्ठानों को सील कर दिया है। सभी नॉनवेज रेस्टोरेंट हैं। टीम ने 8 जून को इनके यहां से सैंपल एकत्रित किए थे, जिनकी जांच आगरा स्थित खाद्य विश्लेषण प्रयोगशाला में की गई। 2 दिन पहले आई 8 सैंपलों की रिपोर्ट में सामने आया कि इन रेस्टोरेंटों में परोसे जाने वाली बिरयानी के चावल में कलर के लिए हानिकारक केमिकल मिलाया जा रहा है, जिसे Food Safety and Standard Authority of India ने भी बैन कर रखा है। एडीएम सिटी अतुल कुमार ने बताया कि सैंपलों में स्वास्थ्य के लिए हानिकारक केमिकल मिलने की पुष्टि के बाद मुख्तार अहमद बाबा के नवीन मार्केट स्थित जेजे फूड, रेव मोती स्थित बाबा बिरयानी और स्वरूप नगर के बाबा बिरयानी रेस्टोरेंट को सील किया है। इसके अलावा सैंपल फेल होने पर काकादेव का अली बाबा फूड, परेड का अलहुदा फूड सेंटर और जायका फूड को भी सील कर दिया गया। भारी पुलिस बल के साथ खाद्य सुरक्षा टीम ने सोमवार को बेकनगंज स्थित बाबा स्वीट से बिरयानी, बर्फी, खोया, घी और सब्जी मसाला का सैंपल भरा। सहायक खाद्य आयुक्त विजय प्रताप ने बताया कि शहर के कुल 5 प्रतिष्ठानों से 18 नमूने लिए गए, जिन्हें प्रयोगशाला भेजा गया। रिपोर्ट आने पर ही आगे की कार्रवाई की जाएगी। तो दोस्तों, कानपुर के बाबा के रेस्टोरेंटों का ये हाल है कि वहाँ केमिकल युक्त कलर का इस्तेमाल किया जाता है, जिसे बिरयानी के चावलों में लगाया जाता है। इससे स्वास्थ्य हानिकारक होता है। दोस्तों, इस वीडियो को देखकर आपने बहुत कुछ सीखा होगा, बहुत कुछ जानकारी मिली होगी, या आप भी इस वीडियो को देखकर कुछ कहना चाहते हैं या आपके क्षेत्र के आसपास भी इस तरह के खाद्य सामग्रियों पर केमिकल चढ़ाकर प्रस्तुति की जाती है, तो आप हमें कमेंट्स में अवश्य कमेंट्स करें। हमें आपके कमेंट्स का इंतजार रहेगा। तब तक के लिए नमस्कार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।